26 नवंबर 1950 के दिन ही भारत का संविधान बन कर तयार हुआ था इस दिन को आज पुरे देश में कई संगटनों के माध्यम से सेलिबरेट की अजा रहा है ताकि संविधान की विशेष्ताओं और प्रावधानों को लोक्षम असके क्योंकि संविधान एक बेसिक कानून होता है जिसके आधार पर बाकी के कानून बनाया जाते है Facebook लायू के मार्ड़म से लोगों ने संविधान से जुड़े कई सवालों का जवाब विजैमानकर से जानना चाहा जिसका जवाब देते वे विजयमानकर ने भारत के समविधान की कई ऐसी बातों को टच किया है जो बहुत ही कम लोग जानते है या फिर जानते है तो उसे openly बोलना नहीं चाहते है लेकिन विजयमानकर ने सम्विधान के कुछ ऐसे प्रावधानों के बारे में इस वीडियो में बताने का प्रियास किया है जिसे समझना आज उतना ही महतोपूर्ण है भारत के लोगों के लिए जितना की सम्विधान दिवस का से लिब्रेशन करना तो आईए देखते हैं एपियाई के राष्टी अध्यक्त धिमान विजयमानकर का यह वीडियो भारत में रूल अपला वास्तविक नजर नहीं आता देश के कई हिस्सों में इसका फेलियोर दिखा जा सकता है इस दिश्या में थ्री औरगन सब स्टेट को को सा सही कदम उठा लिना चाहिए रूल अफ लॉफ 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 को क्या वोला है रूल अपला को वास्तविक नजर नहीं आ रहा है उनको रूल अफ लॉफ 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 के हिसाब से अभी कॉंस्टिऊशन हमारा बना नहीं है बुरी तरह से बीकिशा आदेखने बीटा लॉफ लॉ में किवह एकवाइलिटीय भीफे लॉफ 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 होना चाहिए फिरनेस की प्रोविजन्स होने चाहिए, Constitution के अंदर में, सेटल प्रोसीजर्स होने चाहिए, लौ प्रापरली इनैक्ट होने चाहिए, प्रापरली प्रोक्लेम्ड होने चाहिए, और ये तमाम चीजह अगर ना हो तो rule of law complete नहीं होता है, तो Constitution of India तो हमारा बना हुआ है जो 54th Constitution है World का it is not the first Constitution देखे British Constitution was the first conventions जो है नुटीन नुटीन नुटीशन के British Constitution थे American Constitution is one of the first written Constitution जो है and there is one country I am not able to recollect अभी में शायद गलत बोल दूँगा वो country को उसका Constitution भी US के बराबर बराबर है then french constitution, then latin american country's constitution, canadian constitution, australian, weimar constitution, so many constitutions, I have also given a list in Cosmo Humanism. So Indian constitution is the 54th constitution and the major 70% portion of this constitution, prevailing constitution, has been taken from the government of India in 1935. The remaining provisions have been taken from the American constitution, canadian constitution to a limited extent, Weimar constitution of Germany and then Swiss constitution limited way, the australian constitution, these constitutions have mainly been taken from the constitution. So Indian constitution is not an original thought. We need to keep this in mind. The other Indian constitution is good but it is not completely. There are so many things which are absent in the Indian constitution. Conspicuously the human rights are absent. Electoral system has been wrongly settled in the Indian constitution. There is no provision of judicial accountability in the Indian constitution. No clear provision of abolition of discrimination in the Indian constitution. The whole thing that has changed to have been changed there is no legal law, And all of the things that have been made in the Indian constitution are wrongly made in the Indian constitution. It has made the basic law, they have made those laws. So from that, at the same time appearing, certainly won't remain. There are so many things which are missing in the Indian constitution. And because the constitution is a basic law, बना लिए फिर वापस नहीं लिए एक साल तक फिर दिल में आया तो वापस कर लिए तब तक कोई रमेडियी है अगर प्रॉपर लॉट नहीं बना तो उसको कैसे टैकल किया जाए जब तक सुप्रीम कोड उसको अनकोंस्ट्टुशनला बोल दे तो वह लॉग पिवेल करता है ।षब बाग पर लॉग और प्रॉट वापस अधना प्रॉट झाली तॉट नहीं इनुट्टुटूशनला बोल था बोली करता है इस आथ चोटुटूँटूद नहीं जर आप्रॉटा फिर फिर इस्टूटूजशला प्रॉट रॉटूटिटूशला पॉटूट वोंट प्रिंस्टिटिवशन में प्रिंस्टिपल्स प्रोफिजिन प्रोपरली सेटल नहीं होता उसके आदार पर लॉज और पॉलिसी सेटल नहीं होता और फिर एक आधी मोधी गोवर्मेंट आजाए तो उसको ज्यादा चांस मिलता है गलत करने का तो देरफोर आम स्पीकिंगे अ बारत की टिपिकल जो जैसे इंडिजिनेस राइट्स है या अफरमेटिव एक्षिन और रिजर्वेशन की प्रॉविजेंस है इसको भी प्रॉपर्ली सेटल करने की जुड़ती है अगर मारतिय सविदान में इमन राइट्स आता है तो आने के लिए कुन-कुन से सगरात्मकला बनाने की जरुवत है पहले तो सभिदान में ही मेज़र अमेंडमेंट में लगेगा इसमें बहुत सारे जो राइट्स है जैसे राइट वांसे आफ है मेन अगर वर्क राइट शल्टर अगड़क राइटव फूर्ड है राइट तो इस इन तमाम तरीके जो राइट से वो आपको पहले अपने कॉंसिटूशन में पार्ट तरी में लाने पड़ेंगे उसके अधार पर आपके हर लॉप को प्रोग्रेसिवली अमेंड करना पड़ेगा सबसे इंपोर्टन तो प्रोटेक्शन अफ यूमन राइट जो है आट जो है और उस तरह का आपको इंस्टूशन बनाने पड़ेंगे पर जिस तरह यूरॉप में हुआ आप देखें यूरॉप में सबसे अच्छा यूमन राइट्स का रिकागनीशन है और उसके इंस्टूशन से और पॉलिसीज है और आप देखें ना एक भी इंसान जो अर्टालिस कंट्रीज में जहां गरीब ही नहीं है उसमें मेजोरिटी कंट्रीज यूरॉप की है यूरॉप की जो सेवेंटी 27 कंट्रीज है जो यूरॉपेन यूनियन है उसमें आपको गरीब बड़ी मुश्किल से मिलेगा और वहां यूमन राइट्स का आप रिकर्निशन देखिए वहां उसका आप उसका इंप्लिमेंटेशन देखिए आपको सबसे सुन्दर मिलेगा है तो मैं समझता हूं कि जैसे यूरॉप में हुआ या कुछ हद तक लाइटन अमेरिका की कुछ कंट्रीज में हुआ है उस तरह से अगर करेंगे तो जल्दी इंडिया में एक डिकेड म दूरोप्मेंट हो सकता है वह डिकेड में डिखला को सबस्क्राइब हो और भारत में भिकाफी कि इसलिए तो इतनी एहमियत है दुनिया में कि all human beings are born equal in dignity and rights the rights are inherent and inalienable and indivisible यह जो बात जो है human rights कहता है और discrimination समाप्त करने से rights realize होते हैं तो यह बात जो human rights कहते हैं तो 60 के अपर covenant conventions है, optional protocols है and various declarations है उसमें कि बहुत सारी चीज़े जो है वो हमको अपने constitution और law में लाना पड़ेगा unfortunately हमारे constitution में human rights word भी नहीं है और human rights यह जो इतना vast है जो बाद में फिर UDHR 1948 से जो declare हुआ और उसके बाद 66 का international bill of human rights है वहां से और ज्यादा यह international law जो है वो बनने लगा, तो उसमें कि बहुत सारी बातों को है दिये हम अपने constitution और laws में और policies में लाते है तो I feel कि 60-70% जो है वो problem हलो सकती है बाकी problem तो इनसान के mind की है देखे जब तक हम जो चीज scientific है नहीं जो चीज नेचर में existing नहीं करती है उन चीजों को उन धर्म को कोई भी धर्म हो या उन कलपनाओ को विचारधारओ को उन मिठको जब तक हम मानते रहेंगे चाहे वह बात किसीने भी कई हो, तो तब तक जो है वो انसान जो है वो सच्चाई को नहीं समझ पाएगा तब तक वो इंसान को इंसान के रूप पे नहीं देख पाएगा और तब तक कि यह भेदबाव जो है वो एक दूसरे के साथ करते रहेगा तो दो सल्यूशन में देना हूँ एक बाए रूल अफ लॉग करने से 60-70% सॉल्व होगा बट मेजर अमेंडमेंट लगेगा यानने कॉंस्टिटिवजन आफ इंडिया को आप अगर कहेंगे तो पॉजिटिव वे में आपको 70-80% जो है वो अमेंड करना पड़ेगा क्योंकि मैंने दो बिल्स दिये है इंवन र ये चीजे जल्दी आसान हो सकते हैं